May I come in sir?
Please come in.
Thank you sir. Good morning sir.
Good morning, please take your seat.
Thank you very much sir.
Neeraj,
Yes sir.
Neeraj, जैसा कि आप देख पा रहे हैं हम सभी लोगों ने मास्क भी लगाया हुआ और एक दूसरे से उचित दूरी बनाकर बैठे हुए हैं, तो सारे कोविड नाइन्टीन सेफ्टी प्रोटोकॉल्स का पालन किया जा रहा है।
Yes sir.
आपके पास ये विकल्प होगा कि आप इंटरव्यू में मास्क लगाकर भी दे सकते हैं और मास्क हटाकर भी, ठीक है।
Okay sir.
उचित दूरी रखी गई है। आ, एक बार मैं चाहूँगा कि आप अपना मास्क पूरा हटा लीजिए तो आपकी पहचान हो सके। ठीक है, कंफर्टेबल महसूस कर रहे हैं?
Yes sir.
अपने बारे में बताइए।
सर मैं Neeraj chaturvedi, बेसिकली प्रयागराज उत्तर प्रदेश से हूँ। As a senior research fellow Jiwaji university Gwalior में काम कर रहा हूँ और सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहा हूँ।
अच्छा, सीनियर रिसर्च फेलो हैं आप, तो किस टॉपिक पे रिसर्च कर रहे हैं?
सर प्रमुख राष्ट्रवादी इतिहासकारों के संदर्भ में स्वतंत्रोत्तर भारत में इतिहास लेखन।
अच्छा, और कब तक आप कंप्लीट कर लेंगे अपनी ये रिसर्च?
सर मार्च में डेडलाइन है, लेकिन एक दो महीने और लगेंगे अभी,
अच्छा, क्यों एक्सटेंड कर रहे हैं?
क्योंकि सर अभी काम नहीं हो पाया था, पेंडेमिक के कारण यूनिवर्सिटी क्लोज थी और हमारी कनेक्टिविटी इस्टेब्लिश नहीं हो पाई अपने सुपरवाइजर से।
अच्छा। अच्छा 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 अच्छा, ठीक है। मुझे ये बताइए कि जब आप पीएचडी कर रहे हैं और एक एकेडमिक करियर बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि आप उसको आगे फॉलो कर पाएंगे, तो क्यों आप लोक सेवा में आना चाहते हैं?
डेफिनेटली सर पीएचडी के बाद मेरे पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी सर कि as a teacher, as a professor मैं काम करूं, लेकिन यहाँ एज ए पब्लिक सर्वेंट भी मेरे पास बहुत ही वाइड रेंज की अपॉर्चुनिटी रहेगी कि मैं पब्लिक को सर्व कर सकूँ as a as a secretary के लेवल पे, एज ए ऑफिसर लेवल पे।
हम्म। अच्छा, आप अगर मुझे एक कारण बताना हो कि जिस वजह से आप एकेडमिक से ज़्यादा सिविल सेवा को महत्व देते हैं या उसको ज़्यादा अच्छा कैरियर समझते हैं, सिर्फ एक बिंदु आपके लिए, आपके अनुसार क्या है वो?
सर वाइड रेंज पे काम करने का अवसर सर.
वाइड रेंज पे, मतलब डाइवर्सिटी आपको लगता है इसमें होगी।
Yes sir.
ठीक है। आप मुझे ये बताइए कि आप प्रयागराज से आते हैं, प्रयागराज का नाम पहले इलाहाबाद था, ठीक है, और आप हिस्ट्री के विद्यार्थी हैं, तो आप बताइए कि जब इस तरीके से नाम बदले जाते हैं तो जो हर नाम से कुछ ना कुछ इतिहास जुड़ा होता है, तो ऐसे में इलाहाबाद के इतिहास का क्या होगा?
Yes sir. Yes sir. सर प्रयागराज नाम करने से ऐसा नहीं कि इलाहाबाद के इतिहास पे कोई बुरा प्रभाव पड़ेगा।
हम्म।
अभी भी लोगों की स्मृतियों में कहीं ना कहीं इलाहाबाद भी है और उसको पहले भी इलाहाबाद जब ये नाम था तब भी प्रयागराज ही था।
हम्म, हम्म।
प्रयागराज करने से ये प्रो कल्चर और हो गया है, इसका रिकग्निशन और बढ़ा है।
हम्म। अच्छा, मुझे ये बताइए कि जैसे आप घर में बात करते हैं, अपने मित्रों के साथ बात करते हैं, तो ज़्यादा आसानी से आप क्या बोल लेते हैं, प्रयागराज या इलाहाबाद?
अभी तो सर इलाहाबाद बोल रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे जो हमारा राइटिंग स्किल है या ऑफिस
हम्म। अच्छा, मुझे बताएंगे कि भारत में प्रयागराज के अलावा कौन से बड़े शहर हैं जिनके नाम बदले गए हैं? पहले क्या नाम था और अब क्या है?
सर इसके अलावा सर फैज़ाबाद का नाम बदल के अयोध्या किया गया है, मुगल सराय का नाम बदल के सर दीनदयाल उपाध्याय किया गया है सर, मुगल सराय जंक्शन का नाम बदल के दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन किया गया है।
हम्म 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 हम्म। और बड़े शहरों का नाम पूछ रहा हूँ मैं भारत में।
I am sorry sir,
नहीं पता आपको?
नहीं सर मुझे रिकॉल नहीं हो रहा।
मुंबई का पहले नाम क्या था?
बॉम्बे था सर, हाँ अभी चेन्नई है सर,
मद्रास का अब क्या है? ठीक है। और कलकत्ता का क्या हो गया अब?
अभी तो कोलकाता है सर।
हाँ हाँ, ठीक है। तो ये मतलब ऐसा नहीं है कि उत्तर प्रदेश में ही हुआ है, ये हर जगह होता रहा है, ऐसी मांगें उठती रही हैं।
यस सर.
आप मुझे ये बताइए कि उत्तर प्रदेश से संबंधित किन लोगों को अभी पद्म अवार्ड्स मिले हैं?
श्री नृपेंद्र मिश्रा जी को मिला है।
अच्छा, और?
इसके बाद सिर्फ श्री फादर कामिल बुल्के जी हैं, उनको मिला है।
हम्म हम्म। क्या नाम बताया आपने उनका?
फादर कामिल बुल्के, मैं थोड़ा सा नहीं, थोड़ा मुझे मिस्टेक हो रहा है सर, सॉरी.
आप ठीक बता रहे हैं, आप गलत बोल रहे हैं। कल्बे सादिक जी, ठीक है।
Kalbe Sadiq sir, thank you sir.
आ, मुझे ये बताइए कि आ, आप तो हिस्ट्री के विद्यार्थी हैं, History से जुड़े हुए किस शख्स को पद्म विभूषण दिया गया है?
Yes sir. Sir professor B B Lal को सर।
अच्छा, और वो किस लिए जाने जाते हैं?
सर वो बहुत ही एमिनेंट आर्कोलॉजिस्ट हैं सर, और ये मेरा प्राइड है सर।
हम्म, हैं अभी?
अभी हैं सर.
आप श्योर हैं?
Yes sir, I am sure, वो मेरे डिपार्टमेंट से ही हैं।
अच्छा अच्छा, ठीक है।
Neeraj chaturvedi जी, है ना?
यस
आ, आप ग्वालियर में हैं इस समय, है ना?
यस सर.
वहाँ से कौन सी नदी गुजरती है या पास होती है?
Chambal sir.
Chambal. Sindh नदी के बारे में जानते हैं?
सिंध नदी के, यस सर।
ग्वालियर से जाती है कि नहीं?
नहीं सर सॉरी, मुझे मुझे इंडस के बारे में जानता हूँ सर, वही।
नहीं नहीं, इंडस तो ठीक है, वो तो सिंधु है।
यस सर।
सिंध नदी भी आपके जहाँ आप रह रहे हैं वहाँ से जाती है। अच्छा ये बताइए, इतिहास में आप असम से किसी एक लीडर का नाम बता सकते हैं?
अभी तो सर वैसे रिकॉल नहीं हो रहा सर, लेकिन पूर्वोत्तर से एक ही नाम मुझे रिकॉल है, रानी गैंडेलन्यू का सर नाम।
अच्छा, नहीं, और और औरंगजेब के समय?
नहीं सर।
अच्छा ये बताइए, आपको नहीं लगता ऐसा कि हमारे इतिहास लेखन में पूर्व या पूर्वोत्तर का वह महत्व नहीं रहा जो कि हमारा उत्तर भारत का रहा? ऐसा महसूस होता है कि नहीं आपको?
हाँ सर डेफिनेटली ऐसा नहीं है कि उनको रिप्रेजेंटेशन नहीं मिला, लेकिन जिस अमाउंट में जिस अमाउंट में मिलना चाहिए था कि एक सबकी एक प्रॉपर प्रेजेंस हो, वो नहीं मिला है।
नहीं, उस तरह से तो नहीं मिला। हम्म,
इसके लिए हम रीराइटिंग पे काम कर रहे हैं सर।
आप काम कर रहे हैं, क्या क्या किन विषयों पर आप रीराइटिंग पे ध्यान दे रहे हैं?
ये सर हमारी राइटिंग पे काम चल रहा है सर। जो डिस्टॉर्टेशन हुआ है सर कॉलोनियल फेज में हमारे हिस्ट्री के साथ।
अच्छा, आपको ऐसा महसूस होता है कि डिस्टॉर्शन हुआ है, तो अगर मैं हिस्ट्री को डिस्ट्री बोलूं तो?
यस सर।
नहीं, ऐसा नहीं है सर कि ये डिस्ट्री है, डिस्टॉर्टेशन कुछ पॉइंट्स को लेके हुआ है, जो जैसे जहाँ कॉलोनियल इंटरेस्ट ज़रूरी थी तो वहाँ कॉलोनियल हिस्टोरियंस ने उसको डिस्टॉर्ट करके अपने फेवर,
अच्छा, हाँ, कहाँ कहाँ आपको लगता है? नहीं, एग्जाम्पल दीजिए, कहाँ आपको लगता है कि डिस्टॉर्टेशन हुआ है?
जैसे कि ये कॉलोनियल हिस्टोरियन है, जैसे कुछ हिस्टोरियन ने कहा कि भारत के पास गवर्नेंस का कोई स्ट्रक्चर नहीं था, कोई मॉडल नहीं था, और जो कॉलोनियल रूल है वो भारत को गवर्नेंस के लिए ज़रूरी है।
हम्म, बस ये।
उसके अलावा उन्होंने जो हिस्ट्री का टाइम विभाजन किया है, काल बांटा है, उन्होंने कम्युनल फेज पे बांटने का काम किया। जैसे एंशिएंट को उन्होंने हिंदू काल कह दिया, मिडाइवल को उन्होंने मुस्लिम काल कह दिया, और जो मॉडर्न एज को उसे रूल ऑफ लॉ के रूप में किया या क्रिश्चियनिटी के रूप में, या कहिए कि गुड गवर्नेंस के फॉर्म में स्टेब्लिश किया।
हम्म, हम्म, ठीक है। आप मुझे ये बताइए कि ग्वालियर के दक्षिण में विंध्यन रेंज है, है कि नहीं?
सर मैं अभी उतना वहाँ उधर मेरा
अरे अच्छा, आप वहाँ रहते हैं, आपको जानकारी अभी नहीं है।
सर मैं यूनिवर्सिटी तक ही थोड़ा
अच्छा ठीक है, तो प्रयागराज के दक्षिण में है विंध्यन रेंज कि नहीं? यहाँ तो आपका जन्म हुआ है।
प्रयाग के दक्षिण में विंध्यन रेंज तो नहीं कह सकते सर, लेकिन प्रयाग से ईस्ट और दक्षिण का जो सर कॉर्नर है वहाँ पे है सर।
अच्छा, तो विंध्यन श्रेणी का इतिहास में या मैथोलॉजी में कहाँ कहीं जिक्र आया है क्या?
हाँ सर, विंध्य छड़ी का इतिहास में सर उस तरीके से तो नहीं है, लेकिन जो एंशिएंट हिस्ट्री में एक सर थोड़ा बहुत एक मैथोलॉजिकल या रिलीजियस सर आउटलुक मिलता है सर, जिसमें ये माना गया था कि जब महर्षि अगस्त ने यहाँ से क्रॉस किया था तो दक्षिण ही चले गए, तो विंध्यन अपनी कुछ एक ऐसा था कि सागर मंथन के समय या कुछ एक ऐसी कोई इवेंट थी, तो विंध्य पर्वत अपने आकार बढ़ाए तो भगवान श्री अगस्त मुनि ने क्रॉस किया था, तो विंध्य को जब क्रॉस कर गए और बोले कि हम लौट के आएंगे तभी आप आइएगा।
हम्म, हम्म। अच्छा अच्छा, तो अभी तक वो वापस नहीं हो पाया है।
यस
अच्छा, मुझे ये बताइए कि आप ग्वालियर में हैं जो कि एमपी में है, और आप बिलोंग करते हैं प्रयागराज से।
यस सर।
मुझे उत्तर प्रदेश के उन जिलों का नाम बताइए जिनकी सीमा मध्य प्रदेश से लगती हो।
एक तो प्रयागराज है सर, चित्रकूट है, बांदा है, झांसी है,
हम्म।
मिर्ज़ापुर है, सोनभद्र है सर। अभी सर इतना रिकॉल हो पा रहा है सर।
अच्छा, आपको क्या लगता है ललितपुर को उत्तर प्रदेश में होना चाहिए कि मध्य प्रदेश में होना चाहिए?
हाँ सर डेफिनेटली थोड़ा ज्योग्राफिकली वो मध्य प्रदेश के से थोड़ा सराउंडेड है, लेकिन जो उसकी कल्चर है, इमोशंस है, यूपी से साथ अटैच ज़्यादा है।
आपको नहीं लगता इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो उत्तर प्रदेश में है कि मध्य प्रदेश में, जब तक वो भारत में है?
नहीं, इससे बिल्कुल फ़र्क नहीं पड़ता, वो इंडिया का भाग है, चाहे यूपी में रहे एमपी में रहे, लेकिन जो उसकी कल्चरली और इमोशनल अटैचमेंट है यूपी में है, तो उसे यूपी में ही ज़्यादा सही रहेगा।
ठीक है सर।
नीरज जी,
यस सर.
आप इतिहास में रिसर्च कर रहे हैं मॉडर्न इंडिया पे, क्या टॉपिक बताया आपने?
यस सर. सर प्रमुख राष्ट्रवादी इतिहासकारों के संदर्भ में स्वतंत्रोत्तर भारत में इतिहास लेखन।
किन किन इतिहासकारों का आपने इसमें अध्ययन किया खास?
सर हमने प्रोफेसर सतीश चंद्र मित्तल को लिया है सर, डॉक्टर बाल मुकुंद पांडे को लिया है, प्रोफेसर के रत्नम को लिया है, प्रोफेसर हिमांशु चतुर्वेदी को लिया है सर।
तो इनको पढ़ने के दौरान आपको लगा कि जो साम्राज्यवादी इतिहासकारों का लेखन रहा है और जो इनका लेखन है।
दोनों लेखन में मूलभूत अंतर क्या है?
सर जो इम्पीरियलिस्टिक हिस्टोरियंस हैं वो बेसिकली सर इंडिया को कहीं ना कहीं हेय दृष्टि देखें, हमारी कल्चर को, हमारी कस्टम को कहीं ना कहीं डाउनवर्ड ले गए हैं सर, और हमें ग्लोरीफाइड करने का या अपने आप को खोलने का अवसर नहीं दिए। तो जो राष्ट्रवादी इतिहास लेखन है अपनी कल्चर को, अपने वैल्यूज़ को वो ग्लोरीफाइड करता है, प्राइड फील कराता है।
ऐसा तो नहीं है कि हम जहाँ पर साम्राज्यवादी इतिहासकार एक अन्य ध्रुव पे खड़े थे जहाँ सब कुछ खराब था, दूसरी तरफ राष्ट्रवादी इतिहासकार एक ऐसे ध्रुव पर आकर खड़े हो गए जहाँ सब कुछ गौरवशाली था, और वास्तव में दोनों ही इतिहास की सम्यक व्याख्या करने में असफल रहे हैं।
सर ऐसा नहीं है, राष्ट्रवादी इतिहास लेखन के साथ ये कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने का प्रयास किया गया है जो अदर ब्रांचेज हैं हिस्टोग्राफी की, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। राष्ट्रवादी इतिहास लेखन जो अभी न्यू ट्रेंड का है सर, वो डीप लेवल पे काम करता है, और डीप लेवल इवन that कि सर ग्रास रूट लेवल पर कि ग्राम ग्राम स्तर के भी हम हिस्टोग्राफी पे काम कर रहे हैं, तो एक साइंटिफिक हिस्टोग्राफी की ओर हम बढ़ रहे हैं। बिल्कुल साइंटिफिक हिस्टोग्राफी से तात्पर्य है कि सब जो डिफरेंट सोर्सेज हमारे हैं सर, जो भी लिटरेरी सोर्सेज, आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज है, उनका हम कंपेरेटिव स्टडी करते हैं, उसके बाद हम कंक्लूजन पे पहुंचते हैं।
साइंटिफिक हिस्टोग्राफी से क्या तात्पर्य है? ओके गुड। अच्छा, आप जीवाजी राव यूनिवर्सिटी में, जीवाजी यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहे हैं, ठीक है।
यस सर।
थोड़ा सा आप हमें इसके नाम के बारे में बताएंगे कि किसके आधार पर इनका यह नाम आया है यूनिवर्सिटी का?
ये सर जीवाजी राव महाराज के नाम पे है जो
जीवाजी राव महाराज, और ये सिंधिया डायनेस्टी के साथ ना, सिंधिया।
यस सर, शिंदे।
सिंधिया को आधुनिक इतिहास में किस रूप में सामान्य जन देखता है और आप एक इतिहास के शोध विद्यार्थी के रूप में उसे कैसे देखते हैं?
सर मैं एक इतिहास के शोध विद्यार्थी के रूप में, एक डायनेस्टी के रूप में उनको देखता हूँ।
क्या आप मानते हैं कि सिंधिया वंश ने अठारह सौ सत्तावन के दौरान राष्ट्रहित के बजाय अंग्रेजों के हितों का ज़्यादा पोषण किया?
सर 1857 में उनका जिस तरीके से पार्टिसिपेशन होना चाहिए था, जो सर मोमेंटम चल रहा था, वैसा तो नहीं था, लेकिन केवल एक डिसीजन से उनको अगेंस्ट the
लेकिन संदेह तो होता है क्योंकि जीवाजी राव को बहुत सारे अंग्रेजों के मेडल मिले। कौन कौन से मेडल मिले हैं उन्हें?
नहीं, मेडल की जानकारी नहीं मुझे, नहीं सर।
मेडल जानकारी नहीं है? अरे आप देखिए उन बहुत सारे। अच्छा, कौन ऐसा सिंधिया में रूलर था जिसने जय विलास पैलेस में खाने की टेबल पे चांदी की ट्रेन चलाई?
ये सर महा ये इसके पहले जो सॉरी नाम नहीं रिकॉल हो पा रहा है सर।
अरे जीवाजी राव ही थे।
अच्छा सर, थैंक यू सर.
इन्होंने ही डाइनिंग टेबल पे आप देखेंगे उनके चांदी की वो चलती है जब आप जय विलास पैलेस वगैरह जाएं देखें और सारी चीज़ें।
नहीं उधर हम लोग विजिट नहीं किए सर जब
अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात। अच्छा, आप प्रयागराज से हैं, राइट?
यस सर.
गुड। माघ मेला चल रहा है इस वक्त, तो क्या माघ का महीना लग गया है कि अभी भी पौष है?
यस सर. सॉरी सर, नहीं।
हिंदी महीनों के नाम आप बता पाएंगे?
हाँ सर, मैं मुझे पूरा तो नहीं लेकिन कुछ कुछ याद है सर। मैं
क्यों, आप तो राष्ट्रवादी इतिहासकार पे वो कर रहे हैं तो राष्ट्रवादी थोड़ा सा भावना होनी चाहिए, आपको बड़ा कंफर्म होना चाहिए।
नहीं सर, केवल हिंदी महीनों के नाम जानने से राष्ट्रवाद नहीं होता है सर।
नहीं, राष्ट्रवाद तो हर पक्ष में, आप राष्ट्र के हर पक्ष को जानिए, नहीं तो आपको पता कैसे चलेगा कि अगर ग्रास रूट लेवल पे कहीं कोई महीने का नाम दिया है तो फिर गड़बड़ हो जाएगी ना।
डेफिनेट सर डेफिनेटली मुझे जानना चाहिए था सर, मैंने इसको पढ़ा भी है दो तीन बार इसको सर।
चलिए, पढ़ा है, ठीक है, आप रिकॉल कर लेंगे, ऐसी बात नहीं है।
ये बताइए कितने दिन तक ये मेला चलेगा?
सर एक माह चलेगा सर.
आप ये भी नहीं जान रहे हैं, सत्तावन दिन चलेगा।
Oh thank you sir.
अच्छा, एक चीज़ और बताइए, आप ये बेली रोड कहीं something, Bailey road new Katra से आ रहे हैं, यहाँ पर पहले बेली हॉस्पिटल था, किसके नाम पे था ये?
यस सर. हाँ सर, बेली हॉस्पिटल था, मैडम बेली के नाम पे थे।
मैडम बेली के नाम से।
हाँ,
उनके पति का नाम क्या था?
पति का नाम तो सर नहीं पता है सर।
आ, अब इसका नाम क्या है?
अब sir TV Sapru hospital.
Tej Bahadur Sapru.
Yes sir.
अच्छा, तेज बहादुर सप्रू जी का स्वतंत्रता आंदोलन में दो तीन आप महत्वपूर्ण बातें बताएं।
सर ये एमिनेंट लॉयर थे सर, काउंसिल के मेंबर थे, इंडियन काउंसिल जो मेंबर काउंसिल बनी थी ब्रिटिश गवर्नमेंट के उसके मेंबर थे। उसके बाद इन्होंने जो स्वराज पार्टी थी उससे भी एसोसिएटेड रहे
1918-20 के दौरान कोई इनकी एक्टिविटी,
सर। उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, क्विट सर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में इनका पार्टिसिपेशन था
कोई कमेटी वगैरह बनी हो जिसमें ये हो?
सर। रिकॉल नहीं हो रहा सर,
चलिए कोई बात नहीं। अब तो यहाँ पर मदन मोहन मालवीय जी ने एक न्यूज़पेपर यहाँ पर निकाला था इलाहाबाद में, उसका नाम पता है?
सॉरी सर।
चलिए कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। अच्छा ये बताइए, यहाँ पर एक पेपर निकलता था पाइनियर, द पाइनियर,
सर निकलता है, मैंने पढ़ा भी है सर उसको एक आध बार, इंग्लिश में निकलता है सर।
वो कब यहाँ इस्टेब्लिश किया गया, किसके द्वारा इस्टेब्लिश किया गया?
सॉरी सर, नहीं रिकॉल हो रहा है मुझे सर।
अच्छा चलिए कोई बात नहीं। अच्छा आप ये बताइए, स्वराज भवन और आनंद भवन में क्या अंतर है?
सर ये स्वराज भवन जो था, ये आनंद भवन दोनों ही एक ही परिसर के भाग हैं। स्वराज भवन नेहरू परिवार के द्वारा सर राष्ट्रवादी गतिविधियों के लिए, राष्ट्रवादी नेताओं की मीटिंग के लिए राष्ट्र को समर्पित भवन था और आनंद भवन में नेहरू जी का परिवार रहता था।
परिवार रहता था। गुड गुड। अच्छा अब आखिरी सवाल में बता दें, मोतीलाल नेहरू किस किस समय किन किन वर्षों में इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट रहे?
Sorry sir.
अच्छा एक और बता दीजिए, क्षमा कीजिएगा। जल संरक्षण आपका, आपकी हॉबी है।
यस सर.
अच्छा आप बता सकते हैं ऐतिहासिक रूप में, प्राचीन इतिहास में भारत में कहाँ कहाँ जल संरक्षण के साक्ष्य मिलते हैं?
सर जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में सर,
हाँ ठीक है, बताएं आप।
जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में सर जल संरक्षण की बात की गई है सर।
इंडस वैली में कोई जल संरक्षण के साक्ष्य नहीं है?
सर मैं मैं पहुंच रहा हूँ सर उधर ही।
मतलब जूनागढ़ पहले हुआ है कि इंडस वैली सिविलाइजेशन?
नहीं, पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन आई है सर, लेकिन सॉरी सर मैं इंडस से ही स्टार्ट करता हूँ।
तो आप उल्टा पहुंचेंगे, रिवर्स.
इंडस वैली में सर जल संरक्षण की बात की गई है सर। ग्रेट बाथ मोहनजोदड़ो से ग्रेट बाथ का एविडेंस मिला है। हड़प्पा में इवन that कुछ कुछ घरों से सर कुएं के वेल के भी साक्ष्य मिले, एविडेंस मिले हैं। और, और इधर आते हैं सर एंशिएंट इंडिया में प्री मेडावल पीरियड में सर, तो जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में भी sir.
Okay okay, thank you, thank you Neeraj.
Neeraj, आपकी अभिरुचि है क्या है अभिरुचि?
वाटर कंजर्वेशन को प्रमोट करना सर।
अच्छा, ये बहुत थोड़ा अलग टाइप की रुचि है, मतलब ये किसी का कार्य भी हो सकता है।
हाँ सर, एक कार्य हो सकता है सर, लेकिन ये थोड़ा सा सर एक इंसिडेंट से सर इंस्पायर्ड है सर।
क्या है वो इंसिडेंट बताइए।
सर 2015 मेरा गांव सर बहुत ही ड्रॉट प्रोन विलेज था सर, और इवन then बहुत बड़े लेवल पर माइग्रेशन हुआ था सर, फूड क्राइसिस थी।
हम्म हम्म।
तब हम लोगों ने सर फील किया कि सर हमारे जो नेचुरल आउटलेट्स हैं उनमें पानी होना बहुत मस्ट है अगर हम अपने आप को सर्वाइव कर।
हाँ, फिर क्या किया आपने फिर इसके लिए, आप कैसे इसको हॉबी को आप करते हैं?
इसको हॉबी सर हमारे यहाँ ग्राम जल समिति
ये तो मतलब हॉबी की जगह पैशन हो जाना चाहिए।
आप सर कुछ भी हो, लेकिन मुझे हॉबी के कई इन द सेंस ये है सर कि मैं अपनी प्राइवेट लाइफ में भी सर इसको इतना इंश्योर करता हूँ कि जुडिशियस यूज ऑफ वाटर हो सर, मिनिमम वाटर का।
हम्म। अच्छा, तो आप मुझे ये बताइए कि जैसे सुबह से लेकर शाम तक या दिन के अंदर आप कैसे कैसे वाटर कंजर्वेशन पे ध्यान देते हैं जिससे सभी लोग सीख सकें, सभी लोग।
यस सर। सबसे पहले तो सर मैं ये ये इंश्योर करता हूँ कि सर कि अगर हमारा काम सर एक लोटे से चल रहा है तो सर तो हम मोटर कभी ना चलाएं, कभी ना चलाएं।
हम्म हम्म। अच्छा,
अगर एक लोटे से जल चल रहा है तो हम मोटर को कभी ना चलाएं। दूसरा सर जो हमारे आसपास नल है सर वो बिल्कुल भी बहे ना सर, एक बूंद भी पानी ना बहे, क्योंकि एक एक बूंद सर इतना ज़्यादा पानी कंज्यूम कर देती है उसके।
ठीक है। तो चलिए वो आप नलों का ध्यान रखते हैं, बंद करते हैं उसको अच्छे से और कम पानी यूज़ करते हैं अपने जो नैतिक क्रियाकलाप हैं उनके लिए।
यस सर,
और फिर
यस सर। इसके अलावा सर ये हम कोशिश ये करते हैं कि जो हम अगर भोजन बनाते हैं, जो हमारा पर्सनली वेस्ट वाटर होता है तो उसको हम इधर उधर ना फेंके, जो हमारे यहाँ प्लांट्स लगे उनमें हम डालते हैं सर।
अच्छा, ठीक है। और भी कोई चीज़ करते हैं या इतना ही?
सर इतना ही करते हैं। और आसपास के जो लोगों को कम से कम
जब बारिश हो जाती है आपके शहर में, घर में जब बारिश होती है तो क्या करते हैं?
सर सबसे पहले जब हमारे यहाँ बारिश होती है तो बेसिकली जब हमारे गांव नहीं पानी तो नहीं भर लेते सर, लेकिन जो हमारे जो नेचुरल आउटलेट्स हैं उनकी कनेक्टिविटी इस्टेब्लिश है, जो घर का पानी है।
पूरा पानी भर लेते हैं? आपने कोई किया है रेन वाटर हार्वेस्टिंग का प्रबंध अपने आसपास, अपने घर में, गांव में?
नहीं, गांव में सर हमने रेन वाटर हार्वेस्टिंग का रूफ लेवल पे तो नहीं किया, लेकिन जो हमारे घर का पानी है उसकी कनेक्टिविटी हमने इंश्योर की है तालाब तक हो सर, पूरा वहाँ जाके जमा हो।
तो आपको ये नहीं कोशिश करनी चाहिए कि जहाँ आप यूनिवर्सिटी में भी हैं और जहाँ भी हैं, मतलब वहाँ वाटर हार्वेस्टिंग के लिए लोगों को जागरूक भी करें, बताएं भी और कोशिश करें कि वो हो जाए ना। सरकार से अनुदान भी मिलता है।
डिपार्टमेंट के लेवल पे तो हमने एफर्ट किया है सर, जिस डिपार्टमेंट में मैं हूँ, लेकिन जो कि पुरानी बिल्डिंग स्ट्रक्चर है वहाँ रूफ टॉप के उस तरह के मॉडल नहीं है।
क्या है?
अब अब अगर आगे कुछ आएगा तो पॉलिसी लेवल पे एफर्ट।
ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि ये सामान्य आचार संहिता क्या होती है और इसकी ज़रूरत है कि नहीं?
सर सामान्य आचार संहिता इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा जारी की जाती है सर, और इसमें ये इलेक्शन को पीसफुल कंडक्ट कराने के लिए सर बहुत ही मैंडेटरी है सर, क्योंकि इस दौरान।
शायद मैं गलत बोल गया हूँ या आप गलत समझ रहे हैं, मेरा मतलब यूनिफॉर्म सिविल कोड से है, model code of conduct से नहीं।
Okay sir, okay thank you sir. Uniform civil code से मतलब है कि सारे जितने भी मल्टीपल फेथ के लोग हैं उनके लिए कॉमन लॉ हो, इनहेरिटेंस के लिए हो, प्रॉपर्टी के लिए हो, सक्सेशन के लिए हो, सबके लिए कॉमन लॉ हो, कम
हाँ, कॉमन लॉ हो, पर्सनल लॉ ना हो, सारी चीज़ों के लिए।
सारी चीज़ों के लिए कॉमन लॉ की बात यूनिफॉर्म सिविल कोड में बात की जाती है।
अच्छा, तो क्रिमिनल कोड क्या है, यूनिफॉर्म है कि अलग अलग है? वो यूनिफॉर्म ही है ना?
क्रिमिनल कोड तो सर यूनिफॉर्म लॉ है सबके लिए।
भारत का कोई ऐसा राज्य है जिसमें कि यूनिफॉर्म सिविल कोड भी लागू है?
Yes sir, Goa.
Goa है, ठीक है। मेरा अंतिम प्रश्न आपसे ये है कि नीरज, आपके पास कोई व्यक्ति आता है जो कि बहुत ही ज़रूरतमंद है, आप सिविल सेवा में हैं, ठीक, और आपके पास ये अधिकार है कि आप उसको मदद पहुंचा सकते हैं। अगर आप थोड़े से रूल्स को बेंड कर दें तो उसका काम हो जाएगा। ज़रूरतमंद है, आपको लग रहा है कि जेन्युइन केस है, लेकिन अगर रूल्स का पालन करेंगे आप स्ट्रिक्टली तो उसकी मदद नहीं हो पाएगी, ठीक, थोड़ा सा बेंड कर देंगे तो हो जाएगा। क्या करेंगे आप?
सबसे पहले तो मैं उसे कम्युनिकेट करूँगा कि उसकी ज़रूरत है क्या सर, वास्तव में नीडी है कि नहीं है।
चलिए, आपने सब कुछ कम्युनिकेशन वगैरह कर दिया, फिर भी बात वहीं की वहीं रही, बेंड करेंगे या नहीं करेंगे?
रूल को सर बैंड नहीं किया सकता सर।
नहीं, मतलब आप करेंगे कि नहीं?
नहीं सर, मैं भी बैंड नहीं।
करने के लिए तो हर कुछ सब कुछ संभव है।
कुछ अल्टरनेटिव रूट्स होते हैं सर, उसका उपयोग किया जा सकता है sir.
ठीक है नीरज, आपका इंटरव्यू समाप्त होता है, आप जा सकते हैं,
Thank you very much sir, thank you all of you sir, have a nice day sir.
बैठिए, हटा लीजिए नीरज, कंफर्टेबल है ना?
Thank you sir. हाँ सर।
अच्छा, आपने इससे पहले आयोग का इंटरव्यू दिया हुआ है?
नहीं सर, इसके पहले नहीं, यूपीएससी मैंने सीपीएफ असिस्टेंट कमांडेंट से मैं सेलेक्ट हुआ था।
अच्छा, हुए थे, फिर ज्वाइन नहीं किया?
वो मैं ट्रेनिंग से बाहर आ गया था तो मैं उसे मेंशन नहीं कर।
अच्छा अच्छा अच्छा, क्या वजह रही?
वो कमांडेंट थोड़ी मेरी व्यक्तिगत सर, कुछ फादर पीयूसी वहीं थे तो पुरानी राइवलरी की वजह से I have to wait.
अच्छा ठीक है, चलिए को ठीक है, ठीक, okay okay, चलिए कोई बात नहीं। आ, अच्छा नीरज, आज का आपका इंटरव्यू कैसा गया?
Sir definitely very good sir.
अच्छा, आपको मतलब आपको लगा कि आप ठीक से परफॉर्म कर पाए हैं ना?
हाँ sir, definitely.
ठीक है, आपका चार तारीख को है, ठीक है, थोड़ा समय है आपके पास।
Yes sir,
हम लोगों को भी लगा कि आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, पोटेंशियल आपके अंदर और बेहतर करने का भी है, ठीक है, तो जिस स्तर पे कर रहे हैं ना उससे और बेहतर भी कर सकते हैं, थोड़ा सा हल्का फुल्का आपको ध्यान देने की ज़रूरत है।
yes sir.
आप देखिए, अच्छा आपका व्यक्तित्व है, अच्छे लगते हैं। टाई में मतलब कॉलर लगा के वो करेंगे, ठीक है, टाइट हो रहा है क्या?
अच्छा नहीं नहीं सर, एक्चुअली मैंने लगाया नहीं था किसी और से लगवाया तो मैं इस हाँ।
हाँ हाँ ठीक है, तो मतलब जब जाएंगे वहाँ तो पूरा फॉर्मल, ठीक है, गेटअप आपका ठीक लग रहा है एकदम, ठीक है। और अच्छा देखिए, सारे क्वेश्चंस का आंसर देना ज़रूरी नहीं है, तो कहीं आपको लगे कि आपको अंदाज़ा लगाना पड़े, अंदाज़ा भी तब लगाइए जब साठ सत्तर प्रतिशत आपको पता हो, ठीक है, तब आप अनुमति लीजिए कि सर आप अनुमति दे तो मैं कोशिश कर सकता हूँ, मुझे ठीक से याद नहीं आ रहा है।
यस सर, यस सर, ठीक है।
इस तरीके से कोई चीज़ आपने पढ़ी हुई है नहीं याद आ रही तो आप बताइए कि मैंने सर पढ़ा हुआ है लेकिन मैं दोबारा देख लूँगा। तो इस तरीके से आप वेरिएशन के साथ उन चीज़ों से बच सकते हैं, ठीक है।
Yes sir,
आपको जवाब वहीं देना चाहिए जहाँ आपको अच्छे से पता है, जहाँ अच्छे से आप दे सकते हैं ना, क्योंकि समय कम होगा।
yes yes sir,
तो ऐसा नहीं है कि हम गलत चीज़ में घुस जाएं, लंबा उत्तर दें और उसमें कई गलतियाँ निकल जाएं, ठीक है।
yes sir.
अनुमति लेंगे। कहीं कहीं थोड़ा सा जहाँ आप मतलब इनफॉर्मल हो जाते हैं कुछ कुछ बोलते हुए कि ऐसा नहीं है, कुछ भी हो, ठीक है, तो ये इंटरव्यू में बहुत सही तरीका नहीं है बात करें।
अच्छा ब्लेंड, अच्छा ब्लेंड, अच्छा जैसे ला को ब्लेंड नहीं किया सकते ना।
हाँ, आप आपके तरफ से ऐसा, हाँ हाँ हाँ, तो मतलब नहीं, हाँ वही, आप कहीं कहीं कुछ इनफॉर्मल शब्दावली का प्रयोग कर रहे हैं तो वो है, ठीक है। फिर आ, बाकी जगह आपका ठीक है, टाई तो मैंने आपको बता ही दिया है। अच्छा, जहाँ से आप आ रहे हैं, ठीक है, तो दोनों जगह हैं, ग्वालियर में आप इस समय हैं, वहाँ के बारे में थोड़ा सा, और प्रयागराज जहाँ से आप आते हैं, दोनों के बारे में थोड़ी सी जानकारी और इकट्ठा कर लीजिए।
यस सर.
हाल फिलहाल में क्या हो रहा है, जैसे सर ने माघ मेला और उस ड्यूरेशन वगैरह को पूछा, क्योंकि अभी हो रहा है ना हाल फिलहाल में, तो उससे पूछा जा सकता है कि कैसी तैयारियां हैं, क्या हैं, वैक्सीन से रिलेटेड, किसान आंदोलन चल रहा है उससे, तो जो समसामयिक मुद्दे उत्तर प्रदेश के हैं और जो नेशनल लेवल पे हैं, उन दोनों पे आपको थोड़ा सा जानकारी कर लेंगे, ठीक है।
हाँ sir. Okay sir. Yes sir. Okay sir.
जनरली इसके अलावा अच्छा है, आपकी स्माइल वगैरह भी आप बीच बीच में करते हैं, वो अच्छी है, ठीक है। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा है नीरज, मतलब अच्छा होना चाहिए आपका, ठीक है।
Okay sir, thank you sir, thank you very much sir.
All the best. Okay.